नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां एक तरफ ठंड का आगाज धीरे धीरे हो रहा है, वहीं एक तरफ लोग जहां दशहरे का त्योहार मना रहे हैं, नवरात्रि का त्योहार मना रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मौसम भी अपना मिजाज बदलता हुआ नजर आ रहा है। आपको हम बता दें कि Bihar में मानसून की वापसी पूरी तरीके से हो चुकी है और एक तरफ अब लोगों को गुलाबी ठंड महसूस होने लगा है। इसके बाद अलग-अलग Bihar में गुलाबी ठंड का एहसास होने लगा है। मौसम विभाग के अनुसार patna में आसमान साफ रहेगा। न्यूनतम तापमान 19 और अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। समेत राज्य भर में मौसम अभी एक हफ्ते तक शुष्क बना रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार दुर्गा पूजा के दौरान राज्य भर में मौसम खुशनुमा होगा। पछुआ के प्रभाव से सुबह में थोड़ी सिहरन रहेगी। सुबह के समय अधिकांश जगहों पर धुंध भी रहेगी, लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ेगा मौसम साफ होता जाएगा। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से सोमवार में हुई बारिश से दिल्ली एनसीआर में मौसम में तब्दीली आ गई है। अब रात और सुबह के वक्त लोगों को ठंड महसूस हो रही है, जबकि दिन में भी धूप निकलने के बावजूद मौसम सुहावना बना हुआ है। मौसम विभाग ने इस वीकेंड के लिए ताजा पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक आज यानी कि शुक्रवार से दिन और रात के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में थोड़ी बढ़त देखने को मिलेगी। इसके साथ ही हवाओं की दिशा भी बदलकर उत्तर और पश्चिम से उत्तर की ओर हो जाएगी। हिमालय की तलहटी वाले इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है। सिवान, सारण और गोपालगंज में तापमान 28 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच अधिकतम तापमान रहने की संभावना है। गुरुवार को patna और उसके आसपास के इलाकों में सुबह सुबह के समय आंशिक धुंध की स्थिति बनी, लेकिन धूप निकलने के बाद मौसम सामान्य हो गया। Bihar के 22 शहरों के अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। सुबह में गुलाबी ठंड का एहसास होने लगा है। आने वाले दिनों में ठंड बढ़ने का अनुमान है। ऐसे में लोगों को गर्म कपड़ा निकाल लेने की सलाह दी गई है। एक तरफ जहां मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि आने वाले सप्ताह में मौसम जो है बदलता हुआ नजर आएगा, लोगों को ठंड जो है और भी ज्यादा महसूस होगी। एक तरफ लोगों को अब ये जो त्योहार है मनाने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि मौसम जो है उन पे मेहरबान होता हुआ नजर आएगा। उमस भरी गर्मी से पूरी तरीके से राहत मिल चुकी है, गुलाबी ठंड का भी आगाज हो चुका है और मौसम विभाग ने ये जानकारी दी है कि आने वाले दिनों में मौसम जो है अपना रुख बदलता हुआ नजर आएगा हुआ नजर आएगा और ऐसे में लोगों को ठंड काफी ज्यादा महसूस भी धीरे धीरे और होगी। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे News4Nation.